नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technology Keeda चैनल में। तो आ, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को Cascadding DropdownList बताया था, तो वो आ, आप लोगों के द्वारा ही पूछा गया सवाल था और रितु शर्मा का ये सवाल जो पूछा गया था वो था, लेकिन एक्चुअली में उनका जो सवाल था वो दूसरा था। उन्होंने दोबारा से मेल करके मुझे पूछा है कि सर ये मेरे पास ड्रॉप डाउन लिस्ट वन है जिसमें फर्स्ट लेबर की रिक्वेस्ट है, L A B O U R labour one, and ये दूसरे लेबर की लिस्ट है लेबर टू, एंड ये तीसरे लेबर की लिस्ट है। ठीक है, तो ये उन्होंने पूछा है मुझसे कि सपोज आप लोगों के पास एक लिस्ट है लेबर की, लेबर्स लेबर्स लिस्ट है, मान कर चलिए A B C D E F, F तक हमारे पास लेबर्स हैं। तो सपोज आप लोगों ने फर्स्ट लेबर, इसमें आप लोगों का जो फर्स्ट आएगा वो ये टेक्स्ट आएगा, first labour, second labour and third labour. मैं रितु से पूछना चाहता हूँ, रितु एक्चुअली में आप लोग क्या करें ऐसे क्वेरी को हैंडल करने के लिए, उनका जो सवाल था वो क्या था कि ये लेबर लिस्ट मेरे पास एक ही है, मैं इसमें से A B C D E F ये सभी बाइंड हो जाएं इनसे, A B C D E F ये इससे भी बाइंड हो जाएगी, A B C D E F, तीनों लिस्ट जो है वो बाइंड हो गई सिमिलर, लेकिन जो फर्स्ट टेक्स्ट है आप लोगों का वो first labour, second labour, third labour आ जाएगा, ये आ जाएगा। आप लोग यहाँ तक तो आप लोग कर सकते हैं। सिंपल है कि कंट्रोलर के अंदर आप लोग क्या करें, तीनों को बाइंड कर लीजिए, बाइंड ऑल कर लीजिए और व्यू पर आप लोग सेंड कर दीजिए, तीनों को बाइंड करके कर दिया, तीनों को बाइंड कर लिया और व्यू पर आप लोगों ने भेज दिया A S P dot net core के अंदर। सिंपल सी चीज़ है, अगर आप लोगों को नहीं पता तो ड्रॉप डाउन लिस्ट को कैसे या सेलेक्ट लिस्ट को कैसे बाइंड करते हैं वो आप लोग देख सकते हैं, वो उस पर आप लोगों को मिल जाएगी। सेम लिस्ट से बाइंड करना है, ठीक है। और जो H T M L point है उस पर आप लोग जो व्यू सेक्शन है उस पर आप लोग ऑप्शन बनाएं सभी के लिए, ऑप्शन और value equals to minus one, और उस पर यहाँ पर डाल दीजिए फर्स्ट लेबर। ऐसे ही आप लोग जो हैं दूसरे के लिए आप लोग डाल दीजिए सेकंड लेबर और तीसरे के लिए डाल दीजिए थर्ड लेबर। अब मेन बात ये आती है, रितु ने सवाल पूछा है कि सर एक्चुअल में अगर मैं इसमें से ए सेलेक्ट करूं तो इसमें से ए हट जाना चाहिए, इसमें से भी ए हट जाना चाहिए, ठीक है। अगर मैं इसमें से बी सेलेक्ट करती हूं तो इसमें से बी हट जाना चाहिए, इसमें से भी बी हट जाना चाहिए, ए नहीं हटना चाहिए, ठीक है। यानी कि जो इसमें सेलेक्ट किया जाता है वो इसमें ना विजिबल हो ना ही इसमें विजिबल हो। अगर इसमें कोई चीज़ सेलेक्ट कर ली जाती है तो वो इसमें विजिबल नहीं होनी चाहिए और इसमें विजिबल नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए तो आप लोग जेक्वेरी भी यूज़ कर सकते हैं, इजीली है। आप लोग जेक्वेरी में क्या करें, यहाँ पर देखिए मैंने लिखा dollar sign document dot ready function, यहाँ पर आप लोग फंक्शन चलाएं रेडी फंक्शन, और यहाँ पर रेडी फंक्शन हो गया कि डॉक्यूमेंट पूरा डन हो गया आप लोगों का। अब आप लोगों को क्या करना है, जैसे कि मैंने इसको मान लिया लिस्ट वन, इसको मान लिया लिस्ट टू, इसको मान लिया लिस्ट थ्री, इसकी आईडी प्रॉपर्टी मान के चलिए इन सभी की ये। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि dollar sign hash list one dot on change function start करूँगा फंक्शन। इसमें क्या करूँगा, अगर मैं लिस्ट में कोई भी चेंज करता हूँ तो सबसे पहले आप लोग क्या करें, सबसे पहले आप लोगों को करना है कि जो लिस्ट वन है, लिस्ट वन ही इसमें आप लोगों को चाहिए है, तो मैं यहाँ पर निकाल रहा हूँ वेयर, यानी कि S for selected list of one equals to dollar sign hash list one option dot select colon selected dot text. जो उसका सेलेक्टेड है वो उसका टेक्स्ट यहाँ पर आ जाएगा एस लिस्ट वन के अंदर। अब आप लोग क्या लगाएं कि मुझे टू से और थ्री से वो चीज़ हटानी है, तो हम लोग यहाँ पर लगाते हैं hash list two option dot each function if यदि डॉलर साइन ऑफ this यानी कि लिस्ट टू का है dot text dot text is double equals to S list of one, अगर इक्वल है तो हम लोगों को क्या करना है, वो वो जो दिस है वो ही हटा देना है, ऑप्शन हटेगा, डॉट रिमूव यहाँ से हट जाएगा वो। तो ये ये वाला जो ऑप्शन था ये हट गया यहाँ से, ये तो इफ का था और ये वाला यहाँ से हो गया तो ये हट गया, ठीक है। अब हम लोगों को सिमिलरली यही चीज़ करनी है लिस्ट थ्री के लिए, hash list three option dot each function if dollar sign this dot text is double equals to s list of one dollar sign this dot remove तो ये थ्री से भी हट जाएगा, ठीक है। ये हमने कब किया, जब मैं लिस्ट वन पर कोई चेंज परफॉर्म करूं। सिमिलरली आप लोगों को क्या करना है, list two dot change function यही लगाना है। जब आप लोग list two dot change function यानी कि दूसरी बार आप लोगों को क्या करना है, टू पर अप्लाई करें, ये तो फर्स्ट के लिए हो गया। जब आप लोग फर्स्ट पे चेंज करें, टू पर चेंज करेंगे, तब आप लोगों को यहाँ पर किसका क्या चीज़ गेट करनी होगी, two dot option dot selected dot text two, यहाँ पर one dot option dot change, यहाँ पर थ्री, ठीक है। ऐसे सिमिलरली आप लोग कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को एक सिंपल सा डिमॉन्स्ट्रेशन दिखा देता हूँ इस पर करके।
ये देखिए हमारे पास एक लिस्ट है, list one, list two, list three. क्योंकि जब आप लोग रेंडर करेंगे किसी भी A S P dot net core को तो एच टी एम एल ही बनकर आप लोगों के पास आएगी वो। List one, list two, list three, list one, list two और लिस्ट थ्री में सिमिलर आइटम आप लोगों के पास है, ठीक है। और ये हमारा जेक्वेरी मेथड है जो अभी मैंने आप लोगों को समझाया है। तो लिस्ट वन के अंदर आप लोग देखिए कि जब मैं लिस्ट वन में ऑन चेंज फंक्शन चलाऊंगा या स्टार्ट करूंगा तो लिस्ट वन का जो टेक्स्ट है, जो सिलेक्टेड टेक्स्ट ऑप्शंस में, वो गेट कर लूंगा। उसके बाद में लिस्ट टू के हर एक ऑप्शंस में से वो ऑप्शन हटा दूंगा जो लिस्ट वन में और लिस्ट वन में जो सिलेक्टेड है, ठीक है। तो ये इस प्रकार आप लोग कर सकते हैं इसका। तो ये तो हो गया लिस्ट वन के लिए जब चेंज परफॉर्म करूंगा। लिस्ट टू के लिए जब चेंज परफॉर्म करूंगा तो ये हो जाएगा सिमिलरली, और लिस्ट थ्री के लिए जब चेंज परफॉर्म करूंगा तो आप लोगों का सिमिलरली ये कोड रन हो जाएगा। सिमिलर है, कोई भी डिफरेंस जो है इसमें नहीं है। लाइन ऑफ कोड जो है वो ज़्यादा है थोड़े से, तो इसको भी रिमूव करने की मैं कोशिश करूंगा। रिवील फाइल एक्सप्लोरर हम लोग देख लेते हैं, और इसमें देखिए सेलेक्ट फर्स्ट लेबर, अगर मैंने बी को सेलेक्ट कर लिया तो इसमें से बी आप लोगों को नहीं मिलेगा, ना ही इसमें आप लोगों को इसमें कुछ मिलेगा, ठीक है। तो इसमें से मैं क्या हटा देता हूँ, इसमें से मैं एफ सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो इसमें आप लोगों को अब एफ नहीं मिलेगा, ना ही इसमें आप लोगों को एफ मिलेगा, ठीक है। इसमें से अगर मैं डी सेलेक्ट कर लेता हूँ तो इसमें से डी नहीं मिलेगा और इसमें से आप लोगों को ये नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार आप लोग इसमें से टेक्स्ट को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया एक मेथड जिसमें से अगर हम लोग डुप्लीकेसी को रिमूव जो है वो कर सकते हैं। अब आप लोग जो है इसको रिफ्रेश करेंगे तो एक बात खास बात यह है कि तीनों लिस्ट दोबारा से आप लोगों के पास बिल्ड हो जाएगी। तो ऐसा हो सकता है कि बहुत सारे लड़कों से गलती हो जाए। अगर हम लोगों ने यही सर्वर साइड पर कर दिया होता तो हम लोग अगर बी को सेलेक्ट कर लेते हैं, डी को, और यहाँ पर अब मुझे एफ को सेलेक्ट कर लिया तो इसमें मुझे डी नहीं मिलना। अगर मुझे डी नहीं मिलेगा और मुझसे हो सकती है कि मैंने गलती कर दी हूँ, तो हो सकता है कि आप लोगों को इससे गलती हो जाए। इसीलिए ये कोड जेक्वेरी के थ्रू लिखा जाता है, क्लाइंट साइड पर लिखा जाता है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद। रितु आप लोग समझ गई होंगी। धन्यवाद।